बॉलिवूड इंडस्ट्री की खुबसूरत अदाकारा है सना खान जिन्होंने अपने फिल्मों में कभी पॉजटिव तो कभी नेगटिव किरदारों को निभाया है और जम कर खुब तारिफे भी बटोरी हैं जिसके चलते आज इन्हें किसी भी पहचान की कोई जरूरत नही हैं साथ ही अपने परसनल लाइफ के लिए भी खुब जादा मश्चूर हैं लेकिन दोस्तों कि आप चांदे हैं कि फिल्मों के साथ साथ टीवी शोस में अपने आक्टिंग का जल्वा बिखेने वाली अभी ने तुरीस सना खान के पहले प्यार के बारे में जो कि रह गया अधूरा जी हां दोस्तों सही सुना है आपने अभी ने तुरीस सना खान का पहला प्यार जो कि अधूरा रह गया तो इसलिए आज के मारे इस वीडियो में ना हम आपको सना खान के उसी पहले प्यार से रूबरू करवाने वाले हैं और बताने वाले हैं कि आखरकार क्यों इनका वो पहला प्याद अधूरा रह गया अगर आप भी जाना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के आंत तक बने रहीएगा और साथ ये अपनी फेवरिट अभीनेत्री यानि कि सना खान के लिए हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें फिल्मों के साथ साथ टीवी शोज में अपने दमतार अभीनेत्री सना खान को शायद ही कोई ऐसा शक्स होगा जो आज ना जानता हो जिन्होंने अपने खुबसूरती से भी लाखों लोगों को अपना दिवाना तो यूही बना लिया है लेकिन बात करें इनके पहले प्यार के बारे में जो किया धूरा रह गया तो दोस्तों आपको बता दे कि इनका वो पहला प्यार कोई और नहीं बलकि टीवी इंडस्ट्री के मश्चूर अभीनेता विशाल करवाल है जी हाँ विशाल करवाल ही है वो शक्स जो अभीनेत रिस सना खान का पहला प्यार है उन्हों ने इनके साथ जिंदिके में साथ निबरने का वादा किया लेकिन अफसोस उन्हों ने अपना इस वादे को पूरा मही किया अगर बात के जाएं दोनों की लव स्टॉरी के बारे में तो दोस्तों आपको बता दे कि इन दोनों की पहले मुलाकात रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 6 के हाउस में हुई थी जहाँ पर ये दोनों दर्शकों का खूब एंटर्टेन्मेंट करते हुए नजरा रहे थे इस के बाद इन्होंने एक दूसरे को डेट करना शुरू करतिया उसके बाद ही ये दोनों बिग बॉस के घर में एक दूसरे के साथ ज़ादा क्लोज नजर आने लगे थे इन्हें इस तरह देखकर सबको यही लगने लगा था कि ये दोनों एक दूसरे से शादी तक कर लेंगे लेकिन अचानक इन दोनों के बीच में छोटी सी बात को लेकर आर्गुमेंट यानि के बहस हो गई उनकी ये बहस इतनी जादा बढ़ गई कि इन्होंने एक दूसरे से अलग होने का फैसला कर लिया और इसी वच्छा से इनका ये पहला प्यार रह गया हमेशा हमेशा के लिए अधूरा दोस्तों बता दे कि वरतमान में इन्होंने अपने पहले प्यार के गम को भुला कर गुचराब के एक बिजनसमैन मुफ्ति अनस सयद से इन निकाह कर लिया है और अपनी परसनल लाइफ में खुश है तो दोस्तों सनाखान के पहले प्यार की कहानी के बारे में जान कर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे और क्या रहा है आपका रियाक्षन आप हमें कमेट बॉक्स में जरूर बताईएगा और साथ ही टीव इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसे ही मज़ेदार और इंट्रस्टिंग लाइक करना बिल्कुल ना भूलें